वक्रतुन्ड महाकाया कोटी सूर्य समप्रवा निर्विग्नम कुरुमे देवा सर्वकारे सु सर्वदाहा आदन ये दर्शक ब्रिंद महानभाव जिवहरू बुद्ध सामुदाइक टेलिविजन को विशेस कारिग्रम सोस्तानी वर्तक था जो स्वस्तानी को समय शुरू बहय को शा रा पिभिन्न हर्शोललास पुरिवग्र शळुर्वदाणी व्रत गर्णे गरींचा रा हमरो नेपाली समाज मा जुदी बहिनी अरुले घर परिबार मा सबे मिले रा स्वस्तानी को परमेश्वरी को पुजा गरने परमपरा रा प्रचलन छा सास्त्री और प्रमाण पनी छा इसकंद पुरान अंतरगत को दिव्य कथा पनी श्रबन गरने गरीं छा रा भगवती स्वस्तानी को उपासना रा आरधना पुर्णिमा का दिन देखी जुन विधिवत गरने गरीं छा रा अजे का दिन देखी जुन स्वस्तानी भगवती को कथा गर गरमा श्रबन गरने रा उने भगवती को दिव्या आरधना गरने मद्यान्यमा भगवान श्री महादेव को पुझागर ने ... एती पुझागर ना ले आफुले चाहे को बर दौने चाहे को इच्छ्या मनुकामणा पूर्णवने विश्वास पनी रायको छा रा सास्त्रीय वसन पने रहेको छा कि जसले भगवती को पुजा रारधना गर छा उसले समपूरण फल प्राप्ति गरना सक्षा पुजा अरधनाले पैक्तिले भग्तरी चाहे को मनुरत पूर्ण हुनछा रहो मनमा चाहनति र शुखः शम्रिध्धिको बास हुने गर्चाँ तिस कारण ले पनी येस माई नमा पनी सोस्तानी परमेस्वरी को ब्रत सोस्तानी को कथा स्रवन को विशेस महीमा पनी रहाएको छा रस्वस्तानी को ब्रत एक मेना बरी जुन प्रकारले ब्रत बस्तनिवाला बेखती अरुले भिभिनन प्रकार को नियम अरुलाइ पालन गरन परने होंचा जुने नियम लाई पालन गरी सके पैचि ब्रत अलुले अवस्य सफल ताहसल गरना सक्क्षा ब्रतक देरेक अठोर नियम होनशन ती नियम अरुलाई निभाउंदे ब्रत गर्ने गर्णु परशा रा सवयले माता दिदिवाईनी अरुले स्वस्तानीको विधिवत ब्रत गर्ना सुरूप नी गर्नु भायगो शा या अरुलाई पने विशेश गरेड़ा भगवति को किरि बेला हमीलाई स्वस्थानी को कथा चपाल्य गर्न, श्रबण गर्न, अ मगलाचर Hamilton बंदा पैलाओ गर्थ विशेच गरेरा कथा शुन लम्दा पैलं, अविल glowing गर्थ यो विशेश गरेरा बैदिक सनातन धर्मा वलंबी अरुले भगवान को उपासना रा देवी को उपासना गर्ने पद्धतिर परंपरा पनी हो यसे गरी सर्व पर्थम कथामा स्तुति गर्नी चा रफूल चन्दन अक्षेतादी लियरा भगवती मातालाई प्रार्थना गर्नी गर्नी पर्शा शुरा सुरगणा देवायता स्मै नमा स्त्रीमद चंदन चार्चितो जलबपु शुकलां अम्बरा मल्लेका माला लंकृत कुंडला प्रविलसन मुक्तावली सोभिता सर्वाज्यान निदान पुस्तकधरा रुद्राक्ष्य मालाकरा बागदेवी बदनां बुजे बसतुमे त्रैलोक्यमाताचिरं मुकं करोति बाचालं पंगुम् लंग्वयते गिरिं यतक्रिपातमहं बंदे परमानंदमाधवं नमो भगवते तस्मै व्यासाया मितते जसे यस्यम प्रशाद बक्चामे नारायन कथामिमाम नारायनम नमस्कृत्य नरम्चैवन रुत्तमम् देविम सरश्वतिम ब्यासम् ततो जयमो दीरै फूल चन्न नक्षेता भगवती लाई चड़ाऊनू परस चड़ाई सके पची सब्यली दत्त चित्त भाहर भगवती मातागो सुस्तानी को कथा स्रबन करने राजाप हमिले प्रथम अध्याय को कथा प्रारम में गर्शों रो प्रथम अध्याय मां जुन भगवान का दिव प्रथम अध्याय प्रारम मां जुन चैशरी येशे करीब पूर्वकाल मां समस्तर इसी मुनियारू मां सब्य प्रकारले ख्याती प्राप्त करेका अगस्त्य मुनिया आपनो आश्रम मां तत पर लिन्थिये एक दिन मयुर्मा चड़े रैसकंद कुमार पनी तेहीं पालनो भाये चा अगस्त्य मुनिले देखे रह सम्मान का साथ अगस्त्य लाई आसनमा बसाली स्वागत सत्कार सकी पचे नम्रबानी ले स्वदे हे कुमार यू संसार कोसरी स्रिष्टिवायो एस्ता प्रकार ले इसको विशेमा जानना एक्चा वयो माउपर कृपागरी आज्या भये आफुलाई धन्य सम्जाने थियें अगस्त्य को प्रस्ण सुनेर कुमार जी भन्यों साहे मुनि तिमी एक्चित्त वयिशुन मतिम्राति मिलाई स्रिष्टि को कर्म बताऊंचू यो स्रिष्टि प्रारंब हुदा पहिले परब्रह्म परमात्मा को इच्छा स्वयम स्पुरण हुना साथ त्यही इच्छाले प्रेरीत समस्त गुणले ए युक्त ब्रह्मा विश्णुर सदासिव प्रकट भये तिनका सक्ति स्वरुपत्रिगुणले युक्त मायावा प्रकृति उत्पन्नवाईन ती त्रिगुणात्मे का मायालाई जित्नवा बसपार्न अत्यंत गठिन्छ उने माया वहंदा पर प्रतिष्टा युक्त निर्विरित्त पद छ त्यो भंदा पर सांति पद र उभंदा पनी पर सांत्यातित पद छ विश्पसी विद्या पद छ वने र विद्या भंदा पनी पर निवरित्त पद छ जानने हरो यह सैला आई मोक्ष्य पत्पनि भन्य गर्दै चन, यो सं शेप मावायो अली विश्ताले स्रिष्टी को क्रम बुझाउन और बुझनपनिनिकंगै कटिन च सं शेप मा भनने को कारण पनि मुख्यय यही हो प्रलाया रा स्रिष्टी को क्रम बेगल बेगलाई छा एक नियमले स्रिष्टी हुन्छा रा अरको नियमले प्रलाया हुन्छा जो तिरगुणात्मे का माया संती सांत्यातित सांती विद्या प्रतिष्ठार निवरित्यादी पदमा रहन सक्तिनन माया भन्दा पनी टाडा रहने जो अभ्याक्त शात्यो आत्मा विद्यमान छ जीव अज्यानी रप्रकृती जड हुनाले समस्त परमानु अचे चन पनी सुईकारे काजन तापनी बेद बेदान तादी सास्त्रमा सबैको गति पुगने नपुगने हुनाले सबैलाई तुरुंत निस्चय हुना सक्ताई ना तेसे कारण जन्म मरन रूप ववंदन न चुटे रा यस्ते को चुख दुख केवल अनुभवगरने जीव द्वारा यो संसार को क्रम चली रहे को छा यो क्रम कल्प कल्प को भेदले बिभिन जाई देखिने हुदा अनेकों कल्प मत देख केवल पदम कल्प को मात्र यहाला समक्ष बर्णन गर्द चुद्यांदेर स्रवन गर्न वला ब्रह्मा विष्णु सिव एक हुन इनमा सानो रठुलो भन्ने वेद पटक के छादै चैना हे मुने स्तुरिष्टी गर्ने चतर मुख ब्रह्मा पालन गर्ने विष्णु सम्हार गर्ने एस्तेगरी रुद्र होन बने विष्णु रसिवका आयुको अवधिवा प्रमान च्हदै चैना ब्रह्मा को स्वय वर्षायू परमायू भनिन्छ उनेको प्रथम पचास बर्षलाई परार्वन निगरिन्छ वने स्वय वर्ष पुगी सके पची उनको पनी नासोंच वा प्रलय उन्च प्रलय पची समस्त संसार रहे स्वारै का बस्तु अरू केही रहन्न अनि इस्वरद्वारा रहेसमा रहेका बस्तु अरुपनिक्य रहनन अनि इस्वरद्वारार को स्रिष्टि को क्रम आरंब हुन्छा त्यो नया स्रिष्टि पनी अगाडी जुन क्रम अले चले को थियो स्वय की प्रकारली चलना थाल दाचा प्रलौए चाहीं अनेक प्रकारली उछे ब्रम्मा को घर ग्रियास्ती सवयचे उनले पने खानो शुतनु परदाचा उनि बसनी लोके को नाम सत्य लोको प्रात काल होदा उनली श्रिष्टी गारदाचाँ वने उनै को एक दिन मैं सत्य रेता द्वापर कली चार यूग बहत्तर पल्ट घुमी सक्दाछन बड़ा विशाल छा रात परी सके पची प्रलाय गर्दाछन यह इक्रमले जब ब्रह्मा कुछ स्वय वर्ष पुग्दाछ तब महा प्रलाय हुन्छ यस्ता महा प्रलाय पची फेरी पहले जस्ता नहीं रज युक्त युटा अंड़ा उत्पन्न होंछ वा बंद शा यसता प्रकाले यो अंड़ा ब्रह्म महै हुनाले तेशको नाम ब्रह्मा अंड र्यको हो बनड़ पनि सकी न्च ब्रह्मा अंड आजस्ते भाय को कारणले यसलाई ब्रह्मांड पनि भन्ने गरिंच यही अंड पुटेर दुई भाग मां भाय पची एक भाग को प्रकृतिरार को भाग को पुरुस्त भने भाय बन्ने मानिंच वेस्तेई बाट प्रथम स्रिष्टी चतुर मुख ब्रह्मा भै भने पालन गर्ने अनंतकोटी ब्रह्मांड का स्वामी विश्णु भै यसेवाट संपुल्ण विभिन्न प्रकार का स्रिष्टी अरु प्रारंब होंचन इनई को योश्रिष्टी को कार्य निर्वाद गतिले गर्दचन जसकोई च्याले त्यों अंडको उत्पत्य होंच तेस परब्रह्मा परमात्मालाई त्रेगोन गुणातेत चतुर भ्युवा नादी अजन्मा हिरन्य गर्भ प्रजापति आदी भन्दचन शुमेरू पर्वत समुद्रको बीचवा समस्त जीवारू गर्भासयमा बालक रहे जस्ते रहे काजन्द शूर्य चन्र ग्रानक्षत्र आदी पनी तेहीं सुमेरू को चारेती रस्ती चन्द निराकार आकास पनी त्रिगुणात में का मायार पंच महाभुतले बेरिये जहीं भई आकार बन अर्थात एक रूप वाटर को रूप देखींच पर यस आकास लाई रामरी विचार गर्दा आदी मध्य अंत्य नवय को अनादी अनंत परमेश्वर को लिला मात्र हो यस संसार नई भ्धानती को रूप हो किनके उनैं इस्वर को इच्याले स्रीष्टी स्थिति सम्हार होंच धाग मादान उनिये जहीं यस संसार प्रभ्रह्म परमात्मामा उनियेको चानंत कोटी ब्रमांड को गणना गर्न सकिन्न जती ब्रह्मांड चन उतीने ब्रह्मा विश्नो सिवर चंद्र सूर्य इंद्र दिक पालारू भिन भिन रैकाचन येस्तै स्वपन मा देखिय का नेकों सुकर दुख गुआनुभव मा जागा हुना साथ केई पनी राना सकताई न येस्ताई यो मित्या नित्य संसार पनी यो संसार शुख दुख पनी स्वपना जास्ताई हो आउच जान्च त्यो कैले पनी एथा स्तीर राना सकताई न शुख दुख त मनले मात्रा नुभव गर्दच तेस कारणले तेसको भागी जुन मन हो तेसल आपनो बसमा राकनो नए इस्वर प्रापति को मुख्य साथन्र वातो हो। जैलि सम्म मलाय आमिले एकत्रित गर्न सकिदेएन तवसम म इस्वर प्रापTFि गर्न सकिदेएन। येस्ता प्रकारलिवा आई येस मनलाई आपनो बसमा राकनो नहीं इस्वर प्राप्तिको मुख्य वाट हो भन्निकुणा पंडितले रामरी बुझन पर्दस हे मुने तिमी पनी एकाग्रमनले तपस्यागर अवस्य सिद्धी मिलने चा मैले यो स्रिष्टिको क्रम संग्षेप मा सुनाई अव दोस्त्रों अध्यायमा पद्मकल्पको वरननगरने सुध्यान पुरुभक सुना एते ही स्कंद पुराणे केदार खंडे माग महात्मे कुमार अगस्त्य संबादे स्रिष्वस्तानी वरत कथाया स्रिष्टिक्रम बर्ण नम नाम प्रतमो ध्याया रा कथा पस्साद सवेश्रबन गरने सुरुतारुले भगवतिलाई विसेश गरे रा सवेश्रुतारुले नित्य कथा सुनी सगे पसी पुनाह पुष्पांजली भगवतिलाई और पन गरनो परदाछा जो बिविन्न स्लो करुले भगवतिको पुष्पांजली राहे कोछा यारुले पनी स्वेश अनरूपने कारिय गरनो होला उपनयतु मंगलंब सकल जगन मंगलालय हस्रिमान दिनकर किरन निवोधित नावनली नदलनिवेट्यन क्रिष्णा काले बरशतु परजन्य हा पृधिवी सस्य सालिने देशो यम्चो बराईतो ब्रामना संतु निर्भया अपुत्रह पुत्रिना संतु पुत्रिना संतु पुत्रिना संतु पुत्रिना संतु निर्धना सदना संतु जीवन्तु सरदाम सतं तत्रई वगंगा यमुनाच तत्र तत्र गुदावरी सिंदु सरस्वतीच जीर्थाणि सरबाणि बसंति यत्र यत्रा चुतोदार कथा प्रसंगा या कुंद्वेंदुत सारहर धबला या सुब्रभस्रा बृता या भेना परदंड मंडित करा या स्वेप्त पदमासना या ब्रह्मा चुत संकरा प्रवृतिवेर देवै सदाबंधिता सामाम पातु सरस्वतीभगवती निशे सजाज्यापा काये नबाचा मनसिंद्रियरवा बुद्ध्यात्मनावा प्रक्रते स्वभावाद करो मियादियाद सकलंपरसमै नारायनायेति समरपैतत स्रीश्वस्तानी देव्यार पनमस्तु पूल भगवतिलाई चड़ाईकन प्रणाम गर्नु रप्रसाद आदी स्रेवन गर्नु परत बने आजको प्रथम दिन को कथा स्वस्तानी भगवति प्रमेश्वरी को कथा यहां रू समक्ष वाचन गरियो प्रविदिवाट सयोग गर्ने प्रविदिज्या माधव पवडिल का साथ मा धुरबसरन धुंगाना पने आग्यासाहां सु एरदेगर्नु हला बुद्ध साम समदाइक टेलिवेजन पुनाहां जोतिस्क कारेक्रम रही यहां रू का भविश्या आदी लाई हिली एर आमी उपस्तित होने ने शाँ आमी लाई हिरदेगर्नु हला